तो गाइस इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग blog Website बना सकते हैं। तो ये हमारा H T M L C S S का प्रैक्टिस प्रोजेक्ट नंबर नाइन है, जिसमें मैं आपको ये जो लेआउट है ब्लॉग का वो आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो इस ब्लॉग का डिज़ाइन आपको मिलेगा। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, इसको देख के खुद से कोड करना है। और अगर आप बीच में फंसते हैं तो आप ट्यूटोरियल देख सकते हैं, या फिर आप दूसरा ऑप्शन चुन सकते हैं जहाँ पे आप पहले ट्यूटोरियल देख लीजिए और फिर कोड करिए। तो जितने भी इमेज के एसेट्स होंगे सारा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आपको कोई भी इमेज खोज के लाने की दिक्कत नहीं होगी। अगर आपका मन करे तो आप दूसरा इमेज इसके जगह यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे दो पेजेस बनाए हैं। पहला एक होम पेज है, उसमें देखिए हीरो सेक्शन है और कुछ कार्ड्स है, और दूसरे पेज में एक बड़ा सा इमेज बैनर है जो कि पोस्ट का है, और यहाँ पे कुछ कंटेंट मैंने डाल दिए और उसका मैं थोड़ा सा आपको लेआउट दिखा देता हूँ। तो ये आपका पोस्ट वाला पेज है और मैं चलिए होम पेज पे चलता हूँ। तो कुछ ऐसा आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो हम लोग यही एग्जैक्ट अचीव करेंगे कोड के ज़रिए। H T M L और सी एस एस से सिर्फ बनेगा, इसमें कोई अभी JavaScript का मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ सी एस एस और H T M L का यहाँ पे यूज़ होगा। और एक चीज़ बता देता हूँ, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए ना तो कर लीजिए, क्योंकि आपको मैं वेब डेवलपमेंट से रिगार्डिंग काफ़ी सारी चीज़ें इस चैनल पर प्रोवाइड कराता हूँ। तो अगर आप वेब डेवलपमेंट सीख रहे हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब करके रख लीजिए। तो चलिए अब वीडियो को फाइनली स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो चलिए अब हम लोग नया फोल्डर बना लेते हैं प्रोजेक्ट नंबर नाइन के लिए, ठीक है। तो ये नाइन क्लिप बन गया और इसके अंदर सबसे पहला जो काम करते हैं हम लोग index dot H T M L बनाते हैं। लेकिन इस बार मैं बनाऊंगा home dot H T M L, क्योंकि हम लोग यहाँ पे दो पेजेस बनाने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बॉयलर प्लेट कोड जनरेट कर लेते हैं और इसका नाम रखते हैं होम पेज, और ये blog Website अभी मैं नाम रख देता हूँ Website, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग लिंक टैग ऐड कर देंगे, ये ऐड हो गया। और उसके बाद इसको कॉपी करते हैं और एक और H T M L का यहाँ पे मैं बना लेता हूँ जिसका नाम रखता हूँ post dot H T M L, ठीक है। ये पेस्ट हो गया यहाँ पे। और यहाँ पे हम लोग सबसे पहले तो इसका नाम चेंज कर देते हैं, पोस्ट पेज अभी फ़िलहाल के लिए नाम रखते हैं। और इसके बाद हम लोग एक बनाएंगे style dot C S S का फाइल, ठीक है। और यहाँ एक फ़ोल्डर होगा इमेजेस का, तो ये लिखेंगे इमेजेस, और जो भी इमेज है मैं एक फ़ोल्डर से यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। तो जितने भी इमेजेस मैं यहाँ यूज़ कर रहा हूँ सबको आपको जिप फाइल नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो अब चलिए हम लोग लेआउट देख लेते हैं कि क्या सबसे पहले हम लोग बनाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले जो नेविगेशन सेक्शन है वो हम लोग यहाँ पे बनाने वाले हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे हम लोग फ़ॉन्ट कौन सा यूज़ करेंगे, तो फ़ॉन्ट हम लोग यूज़ करेंगे इंटर करके एक फ़ॉन्ट होता है वो। तो फ़ॉन्ट कैसे इंपोर्ट करना है मैंने पहले भी projects में बता रखा है, तो आप जाके ज़रूर से सबको देखिएगा, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ फ़ॉन्ट, और मैंने क्या किया है, एक एस्ट्रिक का सिंबल में जो भी css है उसको रिसेट कर दिया है। तो अभी के लिए ये अभी ये रहने देते हैं। उसके बाद हम लोग चलते हैं home dot H T M L में, और जो भी स्ट्रक्चर है नेविगेशन का वो हम लोग यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बॉडी के अंदर हम लोग लिखेंगे हेडर, और हेडर के अंदर होगा नैव। और यहाँ पे अगर आप डिज़ाइन में देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्या लगेगा, ग्रेट जोन करके एक लोगो है, वो हम लोग यहाँ पे डाल देंगे। तो लिखते हैं ग्रेट जोन, ठीक है। इसको सेव करते हैं। तो ये आपका एच वन टैग में मैं लिखूँगा क्योंकि इसको अलग सेपरेट रखना है ना, तो एच वन टैग में ये गया। तो अब हम लोग यहाँ पे एक यू एल टैग ले लेते हैं और एक बार थोड़ा सा डिज़ाइन देख लेते हैं। यहाँ तो एक पोस्ट चाहिए, मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ, पोस्ट चाहिए और होम चाहिए और ये कुछ आइकन्स चाहिए, ठीक है। तो जो जो चाहिए वह मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो सबसे पहले लिखते हैं लिस्ट, तो लिस्ट टैग मैंने बना लिया और इसको मैं दो बार कॉपी कर लेता हूँ। तो फर्स्ट में लिखेंगे होम, दूसरे में लिखेंगे क्या, पोस्ट, ठीक है, पोस्ट। और एक और लिस्ट बनाएंगे, इसमें हम लोग को आइकन्स डालना है। तो आइकन्स, तो ये जो आइकन्स देख रहे हैं ना, इसके लिए मैं फॉन्ट ऑसम का यूज़ करूँगा। तो फॉन्ट ऑसम एक लाइब्रेरी है जहाँ से आप लोग ईजिली आइकन्स यूज़ कर सकते हैं, वो भी फ्री में। तो उसका मैं यहाँ पे लिंक यूज़ कर रहा हूँ, यानी स्क्रिप्ट यूज़ कर रहा हूँ। और ये स्क्रिप्ट कैसे लेना है मैंने पहले भी प्रोजेक्ट सब में बता रखा है। तो अगर आप ये first time project number nine देख रहे हैं तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप प्रोजेक्ट नंबर वन ये सब देखिए, उससे आपको पता चल जाएगा कि स्क्रिप्ट कहाँ से लाना है, ठीक है। तो फटाफट से इसको यूज़ करने के लिए हम लोग आई, आई के जो क्लास है उसमें लिखेंगे एफ ए, एफ ए का मतलब फॉन्ट ऑसम। और इसमें अगर हमको इंस्टाग्राम का इमेज चाहिए तो इसमें इंस्टाग्राम का आइकन चाहिए तो लिखेंगे एफ ए इंस्टाग्राम। इसको सेव करेंगे और अभी मैं इसको लाइव सर्वर से रन कर लेता हूँ, ओपन विथ लाइव सर्वर। चलिए देखते हैं, ये रन हो गया। तो देखिए इंस्टाग्राम का यहाँ पे आइकन आ गया ना, थोड़ा मैं जूम लेवल इतना ही रहने देते हैं। और बाकी जितने भी आइकन्स है जो कि चाहिए वो देख लेते हैं। तो हम लोग को एक चाहिए ट्विटर और लिंक्डइन का आइकन, ठीक है। तो मैं फटाफट से दोनों को यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये आ गया। तो देखिए ये एग्जैक्ट आपको टाइप करना है। और इसके बाद आप देखेंगे हमारा जो नैव बार का सारे एलिमेंट्स आ गए हैं, ठीक है। तो अब हम लोग इसका फटाफट से क्या करेंगे, स्टाइलिंग करेंगे। तो इस बार हम लोग पिक्सल के जगह रैम यूनिट यूज़ करेंगे। तो जो वन रैम का जो वैल्यू होता है वो होता है सिक्सटीन पिक्सल। तो इसको हम लोग को वन रैम का जो वैल्यू है उसको टेन पिक्सल बनाने के लिए आ, क्या करना होगा, तो इसके लिए सिंपली एक कोड लिखना होगा Html के अंदर। तो Html टैग मैं सेलेक्ट करता हूँ और जो फॉन्ट का जो साइज़ है उसे मैं कर दूंगा 62.5%। तो इससे क्या होगा कि वन रैम का जो वैल्यू है वो अब 10 पिक्सल आ गया, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा है। तो इस चीज़ से हम लोग ईजिली रिस्पॉन्सिव बना सकते हैं। तो फॉन्ट साइज़ हम लोग ईजिली अगर मान लीजिए मीडिया क्वेरी में कम करेंगे तो हर जगह कम हो जाएगा। तो ये चीज़ काफ़ी फ़ायदेमंद है, ठीक है। तो ये ट्रिक आप याद रखिएगा। तो अब हम लोग क्या करेंगे, Html का जो भी फॉन्ट हम लोग यूज़ करने वाले हैं, जैसे कि ये वाला फॉन्ट, तो इसको मैंने फॉन्ट फैमिली को यहाँ पे यूज़ कर लिया जिसका नाम है इंटर और इस सैंस सेरेफ फॉन्ट है। और मैंने स्क्रॉल बिहेवियर को अभी फ़िलहाल के लिए स्मूथ कर दिया, ठीक है। और बॉडी के जितने भी एलिमेंट है उसको मैं जो फॉन्ट साइज अभी डिफ़ॉल्ट रख देता हूँ पॉइंट फोर रैम, ठीक है। इसको सेव करेंगे और देखते हैं तो कुछ ऐसा हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो लेआउट देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करना है, इस ग्रेड जोन को इधर रखना है और ये बाकी सबको इधर ले जाना है, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले जो हेडर एलिमेंट है उसको अभी सेलेक्ट कर लेते हैं फ़िलहाल के लिए हेडर, और मैं थोड़ा सा इसको साइड बाय साइड कर लेता हूँ ताकि आपको ईजिली दिखे। तो ये हेडर है, तो हेडर मैंने ये वाला सेलेक्ट कर लिया एलिमेंट। और सबसे पहले जो इसका जो पोजीशन है उसे मैं करूँगा स्टिकी, ताकि जब भी स्क्रॉल करूँ तो ये थोड़ा ऊपर में रहे। तो इसको टॉप से ज़ीरो कर देते हैं और जो बैकग्राउंड है उसको हम लोग कर देते हैं वाइट कलर का, एफ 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 सेव करेंगे और ये बैकग्राउंड जो होगा वाइट कलर का हो जाएगा। अभी वाइट ही है पूरा बैकग्राउंड से पता नहीं चल रहा है, ठीक है। तो उसके बाद अब हम लोग नैब को सेलेक्ट करेंगे और इन दोनों को अलग करेंगे, जैसे कि अभी चिपका चिपका सा ना ये सेक्शन और ये सेक्शन, इसको हम लोग को अलग करना है। तो सिंपली कुछ करना नहीं, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे डिस्प्ले फ्लेक्स। तो डिस्प्ले फ्लेक्स करने से अब हम लोग फ्लेक्स के प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हैं। तो लिखते हैं justify content space between, save करेंगे और देखिए दोनों अलग अलग हो गया। और इसमें देखिए लिस्ट का कुछ स्टाइलिंग आ रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे अभी फ़िलहाल के लिए रिसेट कर देंगे। तो यहाँ लिखेंगे यूएल और जो लिस्ट स्टाइल है उसको मैं कर देता हूँ नन। इसको सेव करने से देखिए अब हमारा जो लिस्ट का स्टाइल है वो नन हो गया। ये जो देखिए अभी वर्टिकली शो कर रहा है तो इसको हॉरिजॉन्टल मोड में लाना होगा। तो उसके लिए अभी मैं करता हूँ उपाय, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले तो लिखेंगे नैव यूएल और इस पर भी डिस्प्ले फ्लेक्स करेंगे, ठीक है। फ्लेक्स कर देते हैं और सेव करते हैं। तो देखिए ये हो गया, लेकिन इसके बीच में भी थोड़ा स्पेसिंग भी चाहिए, तो उसके लिए यहाँ पे लिखेंगे गैप टू रेम, सेव करेंगे और देखिए स्पेसिंग आ गया। अब थोड़ा सा पैडिंग चारों तरफ से दे देते हैं, तो मैं नैब में पैडिंग देता हूँ, पैडिंग वन रेम, और इसका जो मैक्सिमम विड्थ है वो मैं असाइन कर देता हूँ ट्वेल्व हंड्रेड पिक्सल। इसे मैं पिक्सल में ही ले रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और जो मार्जिन मैं ऑटो कर दूँगा ताकि ये सेंटर में ही रहे, ठीक है। तो अब हम लोग कुछ ऐसा बिहेवियर देखने को मिल रहा है डिज़ाइन के अकॉर्डिंग ही। देखिए अब ये सेम है, ठीक है। तो इसके नीचे और भी एलिमेंट हम लोग ऐड करेंगे, उससे पहले हवर इफेक्ट लगा देते हैं। जैसे कि इस पर मैं हवर करूँगा तो पता चलेगा कि मैं आइकन्स पर हवर कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूँगा नैब यू एल लिस्ट, लिस्ट को सेलेक्ट करके पहले तो उसका फॉन्ट साइज मैं एडजस्ट करूँगा 1.8 रेम, और इसके बाद नेविगेशन यू एल लिस्ट सेलेक्ट करके इसका जो हवर स्टेट है उसको हम लोग कंट्रोल करेंगे, और हवर स्टेट पे जो बॉर्डर बॉटम है उसे हम लोग अप्लाई करेंगे। तो बॉर्डर बॉटम में हो जाएगा ग्रे कलर, और इसका जो विड्थ होगा वन पिक्सल सॉलिड, ठीक है। सेव करते हैं। अब देखिए नीचे में आ रहा है ना पतला जैसा, तो, तो इसको थोड़ा मोटा कर लेते हैं, टू पिक्सल का कर लेते हैं, ठीक है। और इसका कलर है थोड़ा येलोइश कर लेते हैं, येलो, ठीक है। तो कलर आपका अब येलो हो गया है। अब मैं इधर ले जाता हूँ, ठीक है। अब दिख रहा है ना, देखिए आइकन्स के नीचे भी दिख रहा है। तो ये हमारा फर्स्ट सेक्शन अब लगभग हो गया है। तो अब हम लोग एक सिंपल सा चीज़ करेंगे, जो भी आइकन्स है ना उसका साइज़ एडजस्ट करेंगे। अभी आइकन्स आप देख रहे हैं काफ़ी थोड़ा छोटा है, तो इसको थोड़ा बढ़ा लेंगे। तो उसके लिए हम लोग नैब में आई टैग को सिलेक्ट करेंगे और लिखेंगे फॉन्ट साइज 2.5 रेम से। तो इतना करने के बाद अब ये एग्जैक्ट हम लोग जो हेडर है इसको कॉपी करेंगे यहाँ से और हम लोग पेस्ट कर देंगे पोस्ट के पेज में ये हेडर, ठीक है। और हेडर के नीचे यहाँ भी मेन टैग होगा, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मेन, ठीक है। तो अभी हम लोग होम पेज में ही काम करेंगे। तो मैंने अभी नेविगेशन से पेस्ट कर दिया ताकि अलग-अलग ना हो जाए दोनों में, ठीक है। तो उसके बाद अब हम लोग क्या करने वाले हैं, थोड़ा डिज़ाइन देख लेते हैं। तो डिज़ाइन में है आपका ये हीरो सेक्शन। तो हीरो सेक्शन कुछ ज़्यादा ही आसान है, फटाफट से बन जाएगा। बस एक इमेज है, यहाँ पे एच वन टैग है और कुछ टेक्स्ट है, बस इतना ही है, ठीक है। तो इसके लिए चलते हैं होम पेज में और मैं अभी css को थोड़ा इधर साइड पे साइड कर देता हूँ और इसके नीचे मैं लिखता हूँ मेन। तो मेन के नीचे एक सेक्शन बनाएंगे और इसका हम लोग आईडी डिफाइन कर देंगे, ठीक है। तो आईडी डिफाइन करने के लिए यहाँ लिखना है हीरो, ठीक है, आईडी आ गया। और यहाँ पे एक क्लास बना लेंगे हीरो कंटेंट के नाम से, ठीक है। और यहाँ पे सबसे पहले एच वन टैग, तो यहाँ पे हम लोग एच वन ये वाला यूज़ करेंगे, मेक जोन बेटर, ठीक है। तो ये हम लोग टाइप कर लेते हैं make zone better exclamation mark, ठीक है। इसको सेव कर दिए और उसके बाद एक एच फोर टैग लेंगे जिसमें जो नीचे वाला टेक्स्ट था वो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। ये हो गया। और उसके बाद आप देखेंगे हमारा कुछ लेआउट ऐसा दिख रहा है और इसके बगल में एक इमेज भी चाहिए ना, तो इमेज का लेआउट बना लेते हैं फटाफट से। तो एक और डिप बनेगा जिसका नाम रहेगा हीरो इमेज, ठीक है, इमेज। और इसके जस्ट नीचे एक इमेज टैग होगा जहाँ पे हम लोग इमेज यहाँ ले लेंगे सोर्स से स्लैश, और इसका नाम है हीरो डॉट पी एन जी, ठीक है। इसका मैं अल्टरनेटिव टेक्स्ट डाल देता हूँ हीरो, सेव करते हैं, देखिए आ गया। तो फटाफट से इसको इस टाइप का मैं शकल दे देता हूँ। तो उसके लिए वापस से चलेंगे अपने css में और यहाँ पे मैं एक कमेंट लिख देता हूँ, लिखता हूँ हीरो सेक्शन, ठीक है। तो अगर आपको इस टाइप से कमेंट लिखना है ना तो आपको क्या करना है, कंट्रोल और बैक स्लैश दबाएंगे तो आप कमेंट लिख सकते हैं। तो ये कोड रन नहीं होगा अगर कमेंट आप लिखते हैं तो। तो सबसे पहले हीरो आईडी को सिलेक्ट कर लेते हैं, लिखते हैं एट द रेट हीरो, और हीरो का सबसे पहले हम लोग डिस्प्ले फ्लेक्स करेंगे ताकि ये दोनों साइड बाय साइड आ जाए, ठीक है। उसके बाद हम लोग करेंगे यहाँ पे जस्टिफाई कंटेंट करेंगे ताकि बीच में स्पेस आ जाए, स्पेस बिटवीन। और इसके बाद अलाइन आइटम सेंटर कर देंगे ताकि बीच में आ जाए, ठीक है। इसको सेव करेंगे तो कुछ ऐसा बिहेवियर हम लोग को देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो एक काम कर सकते हैं कि ये आप देख रहे हैं नेविगेशन इस कंटेनर में है, तो मेन चीज़ को भी हम लोग कंटेनर में कर सकते हैं। तो सिंपली जो मेन टैग था उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसको थोड़ा मैं क्या करता हूँ सबसे ऊपर लिख लेता हूँ यहाँ पे हीरो के ऊपर मेन, और यहाँ पे जो मेन है उसका जो मैक्सिमम विड्थ है वो मैं कर देता हूँ 1200 पिक्सल, ठीक है। और जो मार्जिन है ऑटो कर देंगे ताकि वो सेंटर में आ जाए। इसके बाद देखते हैं तो हम लोग का आप देखिए बीच में आ गया है। अब बस इस टेक्स्ट को बड़ा करना है और इमेज को एडजस्ट करना है, ठीक है। तो अब इस हीरो कंटेंट को हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो लिखते हैं हीरो कंटेंट और यहाँ पे होगा एच वन टैग। तो एच वन टैग को मैंने सेलेक्ट कर दिया और इसका जो फॉन्ट साइज़ है वो मैं रख लेता हूँ सिक्स रैम, और इसका जो लाइन हाइट है वो हम कर देंगे वन पॉइंट टू। सेव करेंगे तो देखिए हमारा जो टेक्स्ट है वो बड़ा हो गया। उसके बाद नीचे वाला जो एच फोर टैग है उसको हम लोग अब कंट्रोल करेंगे, तो मैं इसी को पेस्ट करता हूँ, बस इसको एच फोर कर देता हूँ। और जो फॉन्ट साइज़ है इस बार होगा टू पॉइंट फोर या फाइव रख देते हैं। और जो ये देख रहे हैं ना फॉन्ट वेट, उसे हम लोग थोड़ा पतला कर देंगे तो थ्री हंड्रेड कर देते हैं। सेव करेंगे तो देखिए, तो अब हम लोग का लेआउट जब लगभग हो गया, बस इस इमेज को थोड़ा राउंड करना है, ठीक है। तो राउंड करने के लिए बस उसमें हम लोग बॉर्डर रेडियस लगा देंगे इमेज पे। तो इसका क्लास मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ हीरो इमेज, डॉट लगाएंगे और I M G select करके बस यहाँ पे बॉर्डर रेडियस मैं कर देता हूँ फाइव रैम, ठीक है। सेव करूँगा। तो अब हम लोग क्या करेंगे, ये जो लॉन्ग वाला कार्ड देख रहे हैं, लंबा वाला, ये वाला बनाने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ Html में और इसको थोड़ा इधर कर देता हूँ, और ये जो सेक्शन की जस्ट नीचे एक और डिप बनाएंगे जिसका नाम रखते हैं एच कार्ड क्लास नेम हो गया। और इसके अंदर जो भी कार्ड का कंटेंट है, जैसे कि दो हिस्सों में बटा हुआ है, इसको मैं थोड़ा जूम करता हूँ तो ये कंटेंट वाला क्लास हो जाएगा और यहाँ बगल में हमारा इमेज आ जाएगा, ठीक है। तो फटाफट से लिखते हैं। तो यहाँ पे मैं एक और क्लास बना लेता हूँ जिसका नाम रखते हैं कार्ड कंटेंट, ठीक है। और इसके अंदर सिंपल एक हम लोग टैग बना लेंगे एच टू टैग और लिखेंगे लॉन्ग स्टेबलाइज्ड, ठीक है, जो कि हमारा इमेज में है, यही एग्जैक्ट मैंने लिख दिया। और उसके बाद यहाँ पे एक पी टैग होगा, पी टैग में कुछ टेक्स्ट होगा, तो यहाँ पे आप लॉरेम टेक्स्ट लिख दीजिए, ठीक है। और इतना करने के बाद हमारा जो लेआउट है वो देख लेते हैं, तो कुछ ऐसा है। और इसके नीचे देखिए एक डेट है और यहाँ रीड मोर का यहाँ पे कुछ टेक्स्ट है। तो उसके लिए सिंपल क्या करेंगे, इसके ही अंदर में हम लोग एक और क्लास बनाएंगे जिसका नाम रखते हैं स्टेटस, ठीक है। और इसके अंदर लिखेंगे एक पी टैग और पी टैग में आपका जो भी डेट है, जैसे आज का डेट है एट फरवरी, ठीक है, तो मैं ये लिख देता हूँ एट फैब 2022, इसको मैं कैपिटल कर देता हूँ एफ को, ठीक है। और यहाँ पे एक बटन भी ऐड करेंगे और इस पर मैं एक क्लास नेम भी असाइन कर देता हूँ, इसका होगा रीड बटन, ठीक है। तो ये असाइन करने के बाद आप लेआउट देख लीजिए, हमारा हो गया। बस बगल में एक इमेज ऐड करना है, ठीक है। तो इमेज हम लोग इस डिप के बाहर रखेंगे, इस कंटेंट वाले के बाहर। तो इसको मैं मिनिमाइज़ करता हूँ और यहाँ लिखता हूँ एक इमेज, और इमेज का जो सोर्स है उसमें मैंने लॉन्ग इमेज नाम से कर रखा है, ये वाला लॉन्ग कार्ड, और इसमें मैं सिंपल लिखूँगा कमेंट लैपटॉप गाय, ठीक है। इसको सेव करते हैं, गाय का स्पेलिंग गलत, सेव, और अब देखते हैं तो हमारा लेआउट में सारे एलिमेंट्स आ गए। तो चलिए अब इसका फटाफट से हम लोग स्टाइलिंग अप्लाई करते हैं। तो वापस से मैं css खोल लेता हूँ और इसको इधर रखते हैं और यहाँ पे लिखते हैं, सेक्शन बना लेते हैं लॉन्ग कार्ड सेक्शन, ठीक है। सेव करते हैं और इसमें सबसे पहले तो हम लोग एक जो एच कार्ड है, हम्म, कहाँ गया ये, इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, लिखते हैं एच कार्ड। सबसे पहले तो हम लोग यहाँ डिस्प्ले फ्लेक्स करेंगे और फ्लेक्स करने के बाद देखिए दोनों के बीच में स्पेसिंग आ गया। और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे आ, अप्लाई करेंगे मार्जिन ऊपर नीचे से। तो मार्जिन हम रख देते हैं टू रेम और इसको सेव करेंगे तो मार्जिन आ गया। और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो बॉक्स शैडो है वो अप्लाई कर देंगे। बॉक्स शैडो मैं लिख देता हूँ, एक कॉपी करता हूँ कोड, तो बॉक्स शैडो कुछ ये होगा, आप टाइप कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने एक्स वाई जेड एक्स इसमें तीनों असाइन कर दिया शैडो का और इसको सेव करते हैं। तो देखिए कुछ ऐसा आ रहा है, शैडो यहाँ एकदम हल्का सा दिख रहा है। तो इसमें अब थोड़ा सा पैडिंग हम लोग अप्लाई करेंगे। तो इसमें हम लोग पैडिंग अप्लाई नहीं करेंगे, इसके बाद का जो कंटेंट है ना उसमें करेंगे। तो अभी एक चीज़ कर सकते हैं कि इसको सेंटर में लाएंगे, जैसे कि यहाँ पे देखिए बीच में है ना सब कुछ, तो उसको हम लोग को अचीव करना है, ठीक है। उसके लिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे अलाइन आइटम सेंटर, ताकि सब कुछ बीच में आ जाए। तो लेफ़्ट राइट से जो मार्जिन है उसमें मैं वन रैम भी दे देता हूँ, ठीक है, यहाँ से हो गया। और इसमें बॉर्डर भी अप्लाई करना हो तो बॉर्डर हो जाएगा हमारा वन पिक्सल सॉलिड। तो बॉर्डर का जो कलर है वो मैं यहाँ पे एक पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। इसको सेव करेंगे और चलिए देखते हैं। तो यहाँ बॉर्डर अप्लाई कर दिया हो गया। अब बस क्या करना है कि इसमें जो बॉर्डर रेडियस है वो कार्ड का अप्लाई कर देना है फटाफट से। तो बॉर्डर रेडियस हम लोग रख लेते हैं, बॉर्डर रेडियस वो होगा zero point five rem. Save save करेंगे तो देखिए थोड़ा सा अप्लाई हुआ, लेकिन इधर देखिए कार्ड में थोड़ा सा अप्लाई नहीं हुआ। तो इसको करने के लिए सिंपल क्या करेंगे, यहाँ पे ओवरफ्लो हिडन कर देंगे, ठीक है। ओवरफ्लो जैसे ही हम लोग हिडन करेंगे आप देखेंगे यहाँ पर भी अप्लाई हो गया थोड़ा सा रेडियस, ठीक है। और इतना करने के बाद अब हम जो कार्ड कंटेंट है उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, कार्ड कंटेंट, ठीक है। और इसमें सबसे पहले जो पैडिंग है दोनों तरफ से अप्लाई करेंगे, फ्लेक्स नहीं चाहिए। तो देखिए पैडिंग अप्लाई हो गया, नहीं हुआ, ठीक है, क्योंकि कार्ड कंटेंट का क्लास में अंडरस्कोर लगाना था, ठीक है। अब ये दोनों सेम हो गया तो अब लग जाएगा, ठीक है, यहाँ पे लग गया। और सिंपली इसमें भी हम लोग फ्लेक्स अप्लाई कर देंगे, डिस्प्ले फ्लेक्स, और फ्लेक्स का जो डायरेक्शन है वो कॉलम रहेगा, कॉलम। और इसके बाद यहाँ पे जो गैप है उसको हम लोग कर देंगे वन रैम, ठीक है। सेव करेंगे, गैप अप्लाई हो गया, ठीक है, बीच में देखिए गैप अप्लाई हो गया। तो अब जो नीचे में ये जो टेक्स्ट देख रहे हैं ना, इसको हम लोग फिक्स करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए जो ये वाला क्लास था हमारा कौन सा, मैं इसको थोड़ा इधर करता हूँ, इसको थोड़ा बड़ा करते हैं। और ये जो स्टेटस क्लास है ना, इसको सेलेक्ट करेंगे, लिखेंगे स्टेटस, और स्टेटस को सबसे पहले तो डिस्प्ले हम लोग फ्लेक्स कर लेंगे, बाद जस्टिफाई कंटेंट को स्पेस बिटवीन करेंगे, ठीक है। तो हमारा दोनों में स्पेस आ गया। अब थोड़ा बटन को हम लोग एडिट करेंगे, तो ये इसका जो क्लास है उसे मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करके इसमें सबसे पहले जो भी स्टाइलिंग पहले से है उसको मैं अनसेट कर रहा हूँ, ठीक है। तो अनसेट करने से देखिए नॉर्मल टेक्स्ट जैसा दिख रहा है ये बटन। अब इसमें जो फॉन्ट वेट है उसको मैं थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ, जिसका मैं 600 वैल्यू रखूँगा। इसको पेस्ट करते हैं और नीचे में एक हवर जैसा ये डालेंगे, ठीक है। तो सिंपल लिखेंगे रीड बटन हवर।
तो यहाँ पे बॉर्डर बॉटम अप्लाई करेंगे, बॉर्डर बॉटम वन पिक्सल सॉलिड और ग्रे कलर अप्लाई हो गया, ठीक है। सेव करेंगे। अब देखिए हवर कर रहे हैं तो लेआउट शिफ्ट को फिक्स करने के लिए सिंपल इसको कॉपी करेंगे और ये जो बटन है उसमें डाल के बस जो कलर है उसको ट्रांसपेरेंट कर देंगे ताकि लेआउट शिफ्ट ना हो। तो ये जो लॉन्ग कार्ड है वो हमारा अब बन चुका है। तो सिंपली अब क्या करेंगे, डिज़ाइन में चलते हैं और ये जो ये इस टाइप का कार्ड है वो बनाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए कार्ड्स को हम लोग का लेआउट बनाना होगा ना, तो यहाँ पे चलते हैं Html के अंदर और सबसे पहले तो हमें एक कंटेनर बनाना होगा, ठीक है। तो कार्ड का मैं कंटेनर बना लेता हूँ, ठीक है। लिखते हैं कार्ड अंडरस्कोर कंटेनर, ठीक है। एंटर करेंगे, डिव बन गया। और इसके बाद एक और क्लास बनाएंगे कार्ड रैपर, ठीक है। ये कार्ड रैपर इसलिए मैं बना रहा हूँ क्योंकि ये जो कार्ड कंटेनर है उसे मैं एज ए ग्रिड ट्रीट करने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद जैसे हम लोग एच कार्ड यहाँ पे बनाए थे ना, उसी तरीके से भी कार्ड बना लेंगे, ठीक है। तो अगर आप लेआउट देखेंगे ना तो इस कार्ड और इस कार्ड में काफ़ी ज़्यादा सिमिलैरिटी है। पहला तो इस कार्ड में आप देखेंगे कि ऊपर में इमेज है और इसमें ये, तो बस हम लोग इसको ऐसे घुमा देंगे ना तो ये ऊपर आ जाएगा और ये जो कंटेंट है सेम ही रहेगा। तो इसी को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। हॉरिजॉन्टल वाला का मैं कंटेंट यहाँ से कॉपी करता हूँ और इसके अंदर मैं जस्ट पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। बस यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस करना होगा, जो एच कार्ड है उसके जगह मैं we card कर दूँगा बस। और इमेज है वो मैं थोड़ा चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। तो इमेज कहाँ, ये, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला इमेज क्या है वो मैं लगा देता हूँ, तो कार्ड वन, ठीक है। और इसी को मैं तीन बार कॉपी पेस्ट करूँगा। तो यहाँ कार्ड रैपर को मैं क्लोज़ करके ये कॉपी करता हूँ यहाँ पे, एक दो तीन हो गया टोटल। और अब हम लोग चलिए स्टाइलिंग करेंगे तीनों का, तो देखते हैं। तो हमारा कार्ड देखिए इस टाइप से आ गया। बस कार्ड का जो इमेज है वो मैं चेंज कर देता हूँ। कार्ड वन हो गया, कार्ड टू कर देंगे इसको, कार्ड टू। उसके बाद ये हमारा हो जाएगा कार्ड थ्री कहाँ है, यहाँ, ठीक है, कार्ड थ्री। उसके बाद हम लोग चलिए देखते हैं, तो हमारा जो कंटेंट है वो ऊपर आ रहा है, इमेज नीचे आ रहा है, ठीक है। तो वो हम लोग स्टाइलिंग से ही फिक्स कर लेंगे। तो यहाँ मैंने कमेंट में वर्टिकल कार्ड लिख दिया है और इसके नीचे जो वर्टिकल कार्ड का जो क्लास है उसे हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और सबसे पहले इसको डिस्प्ले फ्लेक्स करेंगे और फ्लेक्स करने से क्या होगा, आ, ये साइड बाय साइड आ गया। तो हम लोग का ऐसा बिहेवियर नहीं चाहिए, इसको मैं ऊपर नीचे चाहिए ना, तो उसको करेंगे फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम रिवर्स, ठीक है। रिवर्स इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इमेज मुझे ऊपर चाहिए, ठीक है। इमेज ऊपर आ गया, ठीक है। तो इसका जो कार्ड है थोड़ा सा विड्थ देना होगा इसको, नहीं तो फिर पूरा यहाँ पे ले ले रहा है। तो कार्ड विड्थ मैं दे देता हूँ थ्री ट्वेंटी पिक्सल, ठीक है। इसको सेव करेंगे तो देखिए कुछ ऐसा देखने को मिल रहा है। आ, बस अब हम लोग क्या करना है, थोड़ा थोड़ा इसमें कार्ड वाला जो बिहेवियर है वही लाना है, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसी का जो प्रॉपर्टी है मैं यहाँ से पूरा कॉपी करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। सेव हो गया। तो इस मार्जिन की ज़रूरत नहीं है, इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। इसके बाद सेव करते हैं तो हमारा जो कार्ड है देखिए कुछ ऐसा आ रहा है। तो इसको हम लोग को इस लेआउट में लाना है, तो उसके लिए सिंपली क्या करेंगे, जो कार्ड कंटेनर बनाया था ना, कार्ड कंटेनर ये, ठीक है, तो इस क्लास को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, सिलेक्ट हो गया। और सबसे पहले इसमें हम लोग डिस्प्ले ग्रिड करेंगे इस टाइम, ठीक है, ग्रिड हो गया। और इसमें एक सिंपल सा मैं CSS प्रॉपर्टी यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, ठीक है। काफ़ी लंबा है इसलिए मैं टाइप नहीं करके आपका टाइम नहीं वेस्ट करूँगा। तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे एक रिपीट प्रॉपर्टी है, ऑटो फिट। तो इससे क्या होगा, हमारा जो कार्ड है वो इधर हो जाएगा, ऑटो फिट होगा। तो मैं अगर श्रिंक करता हूँ तो देखिए ये घटते जा रहा है। तो इस बिहेवियर के लिए हम लोग को उस प्रॉपर्टी का यूज़ करना पड़ा, ठीक है। तो ये आप प्रॉपर्टी देख लीजिए, ठीक है। और इसके बाद एक चीज़ आपको देखने को मिल रहा है, हमारा जो कार्ड है इधर आ गया। तो इसके लिए हम लोग सिंपली क्या करेंगे, मार्जिन अप्लाई कर देंगे, मार्जिन ज़ीरो ऑटो करेंगे, सेव करेंगे और देखते हैं अभी भी नहीं आया। तो इसके लिए सिंपल ये जो मैंने रैपर बनाया था ना यहाँ पे, ये कार्ड रैपर, इसका यूज़ करेंगे ताकि वो सेंटर में आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली लिखेंगे डिस्प्ले फ्लेक्स, और जो फ्लेक्स का डायरेक्शन नहीं देना, सिंपल जस्टिफाई कंटेंट हम लोग सेंटर कर देंगे, सेंटर सेव करेंगे तो हमारा कंटेंट सेंटर में आ गया। और ये इमेज देखिए पूरा स्ट्रेच नहीं हो रहा है ना, इसको फिक्स करने के लिए क्या करेंगे, जो इमेज था ना उसको सेलेक्ट करेंगे। तो इमेज है आपका वी कार्ड के अंदर ना, तो लिखेंगे वी कार्ड, इमेज सेलेक्ट कर दीजिए। और यहाँ पे सिंपल विड्थ और हाइट को मैं हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ। और करने के बाद देखिए हमारा जो इमेज है वो अब ऊपर आ गया है। तो अब हमें ये वाला जो कार्ड देख रहे हैं ना, ये वाला बनाना है, ठीक है। तो वो कुछ नहीं है, बस ये वाला जो कार्ड देख रहे हैं वही एग्जैक्ट यहाँ पे डलेगा, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हॉरिजॉन्टल कार्ड का जो कोड है मैं यहाँ से पूरा कॉपी करता हूँ और इसके मेन के जस्ट ऊपर मैं डाल देता हूँ। और इसका जो इमेज होगा वो खाली चेंज होगा, लॉन्ग बिग कार्ड, इसको सेव करेंगे और इसका बिहेवियर देखते हैं। तो देखिए ये हो गया। बस हम लोग इसका टेक्स्ट जो है वो चेंज कर देते हैं फटाफट से, जो कि इसका है व्हाट इज़ लॉरेम, ये, ठीक है, ये चेंज हो गया। सेव करेंगे, देखिए कुछ ऐसा ही बिहेवियर चाहिए था ना।
इसमें जो ब्रेक है वो मैं नहीं दूंगा, ठीक है। तो सेव कर दिया मैंने। तो देखिए हमारा लंबा वाला कार्ड भी बन गया, ये ऐसा भी बन गया। तो अब हम लोग क्या करेंगे, फुटर बना लेंगे। नीचे में बॉटम में जो फुटर है, यहाँ पे आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ। तो ये वाला जो फुटर है वो अब बनाना है। तो इसके लिए वापस से चलते हैं कोड में, और यहाँ पे मैं मेन के जस्ट नीचे एक फुटर बनाऊँगा। और फुटर में क्या-क्या एलिमेंट चाहिए, पहले तो ये टेक्स्ट चाहिए ग्रेट जोन कॉपीराइट वाला। तो इसके लिए मैं एक पी टैग बना लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ चलते हैं पी टैग, तो मैंने ये टेक्स्ट लिख दिया है, आप इसे टाइप कर लीजिएगा। और इसके बाद यहाँ पे यू एल टैग लगेगा, ठीक है। तो यू एल टैग में एग्जैक्ट हमारा जो आइकन था ये वाला, ठीक है, यही मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे एग्जैक्ट पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो सेव करेंगे तो हमारा जो नीचे देखिए आ गया फुटर में सारे एलिमेंट। तो चलिए फटाफट से इसको स्टाइल करते हैं फुटर को। तो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ फुटर, और फुटर में फुटर में सबसे पहले तो डिस्प्ले फ्लेक्स कर देते हैं, फ्लेक्स, और फ्लेक्स के बाद जो गैप है उसको टू रैम कर देते हैं, ठीक है। फुटर यूएल लिस्ट, और यहाँ पे जो फॉन्ट साइज है उसको कर देते हैं one point eight rem. Save करेंगे तो देखिए हमारा जो फुटर है कुछ ऐसा दिख रहा है। बस ये क्या जो देख रहे हैं ना, आइकन्स को फिक्स करना है, ठीक है। तो आइकन्स को फिक्स करने के लिए बस हम लोग फुटर यूएल सेलेक्ट करेंगे और इस पर डिस्प्ले फ्लेक्स करके गैप दे देंगे, ठीक है। इतना करने के बाद हमारा जो फुटर है देखिए हो गया। और इस फुटर को हम लोग को थोड़ा सेंटर में लाना है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको जस्टिफाई कंटेंट कर देंगे और स्पेस बिटवीन, ठीक है। और अलाइन आइटम कर देंगे सेंटर में, और पैडिंग चारों तरफ से फुटर का दे देंगे वन रैम। इसके बाद मैक्स विड्थ होगा हमारा 1200 पिक्सल, और मार्जिन ऑटो सब तरफ से अप्लाई कर देते हैं ज़ीरो ऑटो। सेव करेंगे तो हमारा जो डिज़ाइन है लगभग फुटर का हो गया। बस एक चीज़ मिसिंग है ऊपर का ये जो लाइन, तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, HTML में जाना है और ये जो मेन है इसके जस्ट नीचे लिखेंगे एच आर, ये हॉरिजॉन्टल लाइन कर देगा बीच में। एक बार देखते हैं तो देखिए पतला ऐसा लाइन आ गया ना, तो यही बिहेवियर हम लोग को चाहिए था। तो ये हमारा फर्स्ट पेज था वो बन गया। अब हम लोग को बनाना है ये ब्लॉग वाला जो पेज देख रहे हैं वो बनाना है, ठीक है, ये वाला। तो चलिए अब वो बनाते हैं। तो इसके लिए हम लोग को सिंपली पहले तो फुटर को कॉपी करना होगा मेन पेज से, ठीक है। तो चलते हैं, ये जो फुटर का जो कोड है मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। और चलते हैं post dot H T M L में। अभी होम को मैं हटा देता हूँ, इसको ज़रूरत नहीं है।
बस मेन के नीचे यहाँ पे ये फुटर का कोड जाएगा, इसको पेस्ट करेंगे और अभी हम लोग को यहाँ पे पोस्ट खोलना है। तो यहाँ फुटर ऐड हो गया और बीच में एच आर लाइन भी तो होगा, तो एच आर दे देते हैं, ठीक है। और चलिए मेन में हम लोग कोड लिखते हैं Html का। तो क्या क्या चाहिए, सबसे पहले ये इमेज चाहिए, उसके अंदर टाइटल और ये कुछ टेक्स्ट, ठीक है। तो ये जो मेन है ना उसके ऊपर एक मैं क्लास बना लेता हूँ पोस्ट नाम से, ठीक है। और इसके अंदर हम लोग एक सेक्शन बनाएंगे, सेक्शन, और सेक्शन के अंदर हम लोग एक और डिव बनाएंगे जिसका नाम रखेंगे बैनर इमेज, ठीक है। बैनर इमेज आ गया और जो इमेज है इसके बाद सोर्स में लिखेंगे images slash banner dot P N G और मैं अल्टरनेटिव टेक्स्ट में लिखता हूँ बैनर और साइड सेक्शन को बंद ही रखते हैं। और इतना करने के बाद अब हम लोग का देखिए क्या क्या आ गया, ये आ गया। तो यहाँ पे हम लोग को अब ये वाला टाइटल ऐड करना है, तो मैं एच वन टैग ले लेता हूँ एक और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ एच वन टैग। उसके बाद एक और डिव बनाएंगे और इसका जो क्लास नेम रखेंगे हम लोग और अबाउट ऑथर, ठीक है। तो इस क्लास में हम लोग क्या रखने वाले हैं, तो ये जो रिटर्न बाय जॉन डो है और ये जो डेट है ना वो हम लोग को यहाँ पे रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखते हैं एच थ्री, ठीक है, लिखते हैं रिटर्न बाय जॉन डो, ठीक है। इसको सेव कर दिए और इसको कैपिटल कर देंगे जे को, सेव करेंगे और यहाँ पे एक पी टैग जाएगा और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डेट, मान लीजिए मंडे जनवरी 2022, ठीक है। इसको सेव करते हैं, देखिए कुछ ऐसा आ गया लेआउट। अब बाकी चीज़ें भी ऐड कर लेते हैं। एक बीच में एच आर बनेगा तो एच आर इस सेक्शन के जस्ट नीचे डाल देते हैं एच आर, और उसके बाद हम लोग एक और लेंगे आर्टिकल, ठीक है, आर्टिकल, और इस पी टैग में हम लोग लॉरेम टेक्स्ट जनरेट कर लेते हैं 200 का। तो उसके बाद एक और मैं पी टैग ले लेता हूँ इसी के नीचे, ठीक है, और इस पी टैग में फिर से कुछ लॉरेम जनरेट कर लेते हैं 200 के जगह इस बार 100, ठीक है, सेव करते हैं। और इसको हम लोग एक एच टू टैग ले लेते हैं यहाँ पे, एच टू टैग, और इसमें मैं लिखता हूँ सेक्शन 1.1, और यहाँ पे फिर से एक पी टैग लेते हैं, इसमें लॉरेम टेक्स्ट जनरेट कर लेते हैं 180 करते हैं, ठीक है, ठीक है, हो गया। और इतना करने के बाद एक और सेक्शन फिर से जनरेट करते हैं, इसी को मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे इस बार होगा एच थ्री सेव कर देते हैं, ठीक है। तो हमारा जितना भी बेसिक Html था वो मैंने अब लिख दिया है, ठीक है। तो बस अब हम लोग इसको स्टाइल करेंगे फटाफट से, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो एक चीज़ आप देखेंगे यहाँ पे आइकन्स नहीं आ रहे, यहाँ पे भी नहीं आ रहे, यहाँ पे भी नहीं आ रहे, क्योंकि हमने लिंक यहाँ पे कॉपी नहीं किया है फॉन्ट ऑसम का। तो होम में चलते हैं और ये स्क्रिप्ट को मैं कॉपी करता हूँ और जस्ट यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो देखिए अब हमारा आइकन्स आ गया वापस से। तो मैंने यहाँ पे पोस्ट का कमेंट लिख दिया है, ठीक है, css में, और इस पोस्ट क्लास को हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं सबसे पहले, और इसके अंदर जो एच वन टैग है उसको हम लोग सेलेक्ट करते हैं एच वन, और इसका जो फॉन्ट साइज है उसको मैं रख देता हूँ थ्री रैम, ठीक है, थ्री रैम सेव करते हैं। तो ये साइज हो गया। अब इस इमेज को फिक्स करेंगे, पूरा लाना है ना, तो इमेज को सिलेक्ट करने के लिए इसका नाम है बैनर इमेज, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसका क्लास बैनर इमेज, और इसके जस्ट अंदर जो इमेज है उसको सेलेक्ट करके जो जो विड्थ है उसको हम लोग कर देंगे हंड्रेड परसेंट, सेव करेंगे। देखिए कुछ ऐसा हम लोग को बिहेवियर देखने को मिल रहा है। अब हम लोग ये जो ऑथर वाला जो नाम है और ये जो डेट है इसको साइड बाय साइड कर देते हैं। तो उसका जो क्लास है उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, जो है अबाउट ऑथर, और इसमें लिखेंगे डिस्प्ले ग्रिड और सॉरी फ्लेक्स, और इसके बाद यहाँ पे गैप जो होगा वन रैम करना है और अलाइन आइटम सेंटर करना है, सेव करेंगे। अब इसके बाद ये जो देख रहे हैं ना, ये हॉरिजॉन्टल लाइन, उसके ऊपर नीचे स्पेसिंग देंगे, तो उसको सेलेक्ट कर लेते हैं पोस्ट एच आर, और जो मार्जिन है उसको मैं दे देता हूँ क्या three rem up and down से, सेव करेंगे। तो ये आ गया स्पेसिंग। इतना तक तो ठीक लग रहा है। अब जो आर्टिकल है उसको मैं फिक्स करता हूँ, ठीक है। इसमें खाली हम लोग को कुछ करना नहीं है, आर्टिकल का जो क्लास है उसको सेलेक्ट करना है। आर्टिकल का एलिमेंट सेलेक्ट हो गया और इस पर भी डिस्प्ले फ्लेक्स करेंगे और जो फ्लेक्स डायरेक्शन है उसे कॉलम कर देंगे। गैप को मैं थ्री रैम कर देता हूँ और जो मार्जिन है बॉटम से उसको मैं टू रैम अप्लाई कर देता हूँ, सेव करता हूँ। तो देखिए हमारा सेक्शन कुछ ऐसा दिखने लग गया। अब ये लेआउट बन गया। तो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, ये जो होम पेज और जो पोस्ट हम लोगों ने पेज बनाया ना उसको जोड़ेंगे। तो सबसे पहले होम का मैं लिंक खाली दे देता हूँ, सिंपल अभी होम का ही देंगे, ठीक है। तो यहाँ जो लिंक टैग है इसके जस्ट ऊपर मैं एक एंकर टैग ले लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ मैं लिख देता हूँ होम, ठीक है, डॉट Html, ठीक है। और इसके अंदर ये वाला जो चीज़ है मैं क्या कर देता हूँ, डाल देता हूँ। तो इसके लिए इसको सेलेक्ट करके ऊपर डाल दिया, सेव हो गया। और इसी को मैं कॉपी करके एग्जैक्ट पोस्ट वाले जो नेविगेशन है उसमें भी डाल दूँगा, सेव करूँगा। तो अभी देखिए यहाँ पे एक पतला ऐसा लाइन आ रहा है एंकर टैग का, तो उसको फिक्स करने के लिए यहाँ चलेंगे और यहाँ जो ए टैग है उसको सेलेक्ट करके इसमें जो टेक्स्ट डेकोरेशन है उसे नन कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे फिक्स हो गया। बस इसका जो कलर है उसको ब्लैक कर देंगे। कलर ब्लैक के लिए होगा ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। सेव करेंगे, देखिए होम आ गया। तो अगर पहले अब मैं पोस्ट पेज पे चलता हूँ, पोस्ट, ठीक है, पोस्ट पे आ गया। अब होम पे मैं क्लिक करता हूँ, देखिए क्या होगा। अब क्या करेंगे, रीड मोर के बटन पे जैसे क्लिक करेंगे तो वही जो हम लोगों ने पोस्ट पेज बनाया है ना उस पर रिडायरेक्ट करना है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करेंगे, जो भी बटन है मैं सबको सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये पूरा सेलेक्ट हो गया, कंट्रोल डी प्रेस करना है। देखिए जितने ही बटन है सारे एक बार में सेलेक्ट हो गए, देखिए यहाँ भी सेलेक्ट हो गया। तो अब हमें क्या करना है कि जो पोस्ट पेज है उसको होम पेज से लिंक करना है। तो जितने भी पोस्ट देख रहे हैं ना, फिलहाल के लिए मैं सबका जो रीड मोर पे क्लिक करूँगा तो उसी पोस्ट पे जाना चाहता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए हम चलेंगे होम पे और मैं थोड़ा सा फॉन्ट को थोड़ा छोटा कर देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको दिखे। तो जहाँ भी बटन है मैं पूरा बटन को यहाँ से सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद कंट्रोल डी प्रेस करना आपको, देखिए सारा यहाँ कंट्रोल डी मैंने प्रेस कर दिया। उसके बाद यहाँ पे लिखना है ए और लिखना है एच आर ई एफ और यहाँ पे जो पोस्ट एच टी में लिख के उसके बाद यहाँ सबसे एंड में जाना है, ठीक है, और यहाँ लिखना है स्लैश ए और ये वाला जो देख रहे हैं ना इसको बंद करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पे ए टैग आ गया ना, यहाँ पे बटन चाहिए था, ठीक है, यहाँ मैं लिख देता हूँ बटन, ठीक है, और इसका जो क्लास नेम है वो उड़ गया है, ठीक है। इसको सेव करते हैं, बूम। तो अब देखिए जितने भी रीड मोड पे मैं क्लिक करूँगा तो वो इसी पेज पे जाएगा, इसी पेज पे जाएगा। तो गाइस हमारा जो सिंपल blog Website है ना वो अब बन के रेडी हो गया। तो ये सिंपल सा प्रोजेक्ट था, क्योंकि मैं ज़्यादा इसको कॉम्प्लेक्स करता तो आपको दिक्कत आ सकती थी और ये वीडियो भी काफ़ी लंबा हो जाता, इसलिए इसको मैंने जितना हो सके उतना सिंपल रखने का कोशिश किया, क्योंकि ये practice project है, ठीक है। तो बाद में आप और भी प्रैक्टिस करेंगे तो इससे भी अच्छा अच्छा कूल Website आप बना पाएंगे, ठीक है। तो अब मैं लास्ट प्रोजेक्ट में आपको एक पोर्टफोलियो Website बना के दिखाऊँगा, जहाँ पर आपको जितने भी प्रोजेक्ट है ना उसमें आप उसमें पब्लिश कर दीजिएगा, जिससे होगा क्या कि आप दिखा पाएंगे कि मैंने ये projects बनाए हैं, ठीक है। तो लास्ट वाला जो प्रोजेक्ट है उसमें हम लोग पोर्टफोलियो Website बनाने वाले हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना भाई लोग तो कर लो, इससे आपको फ़ायदा ही होगा फ्यूचर में। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।